आपने जो है राजस्थान में एक रैली में एक कॉंग्रेस के मैनिफेस्टों पर एक डारेक्ट अटाक किया आपने ये तक कहा कि इनका एक स्कीम है जिससे कि ये वेल्ड डिस्ट्रिब्यूट करना चाहते है ये पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापूंजी है किसके पास कितना पैसा है किसके पास कितना सोना है सिल्वर है चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुसपैठियों में बाट देना चाहते हैं क्या ये थ्रेट इतना रियल है? क्या आपको ऐसा दिखता है? क्या आपको ऐसा दिखता है कि इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिखी चाप है तो मुझे लगा कि मिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएंगे तेकि पता नहीं अब उनकी वस्तवता कुछ और है मैनिफेस्टो में उनकी तरफ से जो परोसा गया है उतनों में गुड़ी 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 उशालते रहें फिर मुझे लगता भी तो इको सिस्टिम का बड़ा मिली बखेर लगता है आम मुझे सच्चाई लेकर ज्ञाना पड़े जा मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि देश इस मैनिफेस्टों में जो बुराइया है उसको को इन कोई को कि निस्पक्त तरिके सा आता है तो अच्छा है आखिर कर मुझे मजबूरन यह सच्चाईया लेकर के आने बड़ी आप देखे साब और उनके एक महासरे ने अमेरिका में इंटर्यू के दिया तो इनेरेंस टाक्स पर तो इनेरेंस टाक्स की बात ले आए अवेल डिडिश्टिविशन की बात करते हैं और उनके आज तक का इतिहां से वो करेंगे क्या तो फिर मेरी जिम्मे बरे इसा मेरी रिस्पोंसिबिलिटी है कि मैं देश वाश्यों को बताऊं कि भी यह इस दिशा में ले जा रहे हैं अब आप तै कि जाना ने जाना जना ज जो बताना चाहिए वो मैं बता रहा हूं कर देश के लिए मुझे बताना पड़ेगा अब कॉंग्रेश का इतियार देश के नब्बे के दसक से यह मांग उठी है देश में समाज का एक बहुत बड़ा तप्पा है जिसको लगता था कि हमारे लिए कुछ होना चाहिए उसके लिए अंदोलन हुए है नब्बे से पहले कॉंग्रेश ने पूरी तरह इस बात को खारिश कर दिया उसका विरोध किया उसको दबाने की कोशिश किया यहने नब्बे के पहले का उनका दसक है फिर उनको जितनी भी कमिशन बने जितनी कमिटिया बनाई उसके भी रिपोर्ट्स ओबी सी के विचार के पक्ष में आने लगे अब उनके शेफारोसे कोगी वो नकारते रहें रिजयक करते रहें दबाते रहें अबने के दसक में उनको लगा भी है विचोष जरा उनकी वोट बेंक की राज लितरी के अनुसार उसको टन दिया जाय उनके पहलाप के क्या नाइंटीज के दसक में करनातका में उनके धर्म के आधार पर आपको जाद होगा करनाटर के में उन्होंने धर्म के आधार पर मुसल्मानों को OBC गोशिद कर दिया यानि देश के OBC को नकारना उस विचार को दबाना उस विचार को रिजेक्ट करना लेकिन राजलिती खाकर मुसल्मानों को OBC गोशिद कर देना केंद्र से कॉंग्रिस गई 2004 तक यह प्लान ठप रहा उनका इरादा पक्का नहीं हुआ 2004 में उफिराए तो आते ही आंद्र में मुस्लिम को OBC कोटा यह देना ताय का लिया मामला कोट में जाके बुलज गया अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षन में मिला हुआ है बारत के संसद में दिया है समिधान के मुल्भूत भावना के प्रकाश में दिया हुआ है 27 परसंट सैद लगाने के उन्होंने तैरी करती डाका डालने की कोशिश की 2006 में National Development Council के मिटिंग हुई जी NDC की मन मोहन जी ने बयान पर बहुत बड़ा हंगाम हो गया है 2 साल Congress पूरी छूप रही है 2009 के गोश्रापत्र में फिर से इसका जिकर किया 2011 में Caminate note है इसका 2011 के Caminate note में OBC के 27 परसंट हिस्सा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को देदेना उन्होंने तै किया जी 2012 UP चुनाव में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ 2012 आंद्रा हाइड कोट ने इसको रिजेक कर दिया रद कर दिया कानूनी जज्मेंट आ गया SC में गए सुप्रिम कोट में गए वहाँ उनको कोई रिलिफ नहीं मिला 2014 के गोश्रापतर में भी दर्व के आधारपन आरक्षण की बाद कहीं है जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना तब तो कोई RSS वाले BJP वाले संविधान सभा में नहीं थे बाबा साब आमजरेकर जेसे लोग बैटे थे पंडिक नरू जेसे बैटे थे साथा अवलब बैटे थे देश के कई महपुरुष बैटे थे उन सबने लंबे चिंतन के बाद पाई किया था कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षन नहीं दिया जा सकता 2024 के चुनाव में आप देख रहे हैं उनका मेनिफेस्ट और मैंने का इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है मुस्लिम लिगी नीतिय उन्होंने अपना रिशूर किया अब यह जो उन्होंने सित्या बनाई है मुझे बताईए कि देश के लोगों को यह जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जियां उड़ा रहते हैं जिस प्रकार से लोग बापा साब आमबेट करको अब बानित करते हैं SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं जो कलम के धनी हैं जो निस्पक्ष हैं उनका इदाइक्वा बनता हैं कि ऐसे थमाइदेश को वो एजुकेट करें सही चीज़े बताएं तो ये लगातार आपने सुना क्या कुछ प्रधान मंत्री ने कहा और उन्होंने कहा कि इस पर और जादा फोकस किये जानी की जरूरत थी जो नहीं किया गया और इस वजह से वो आकर समझा रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि तत्काल के जो शब्दें या तत्काल की जो बातें ये ऐसा नहीं है लंबा चोड़ा इतिहास उन्होंने निगराया एक और बड़ी महतुकून बात वो बार-बारे कैबिनेट के नोट का भी जिक्र करते हैं अपरना बिल्कुल और विस्तार सिलालित यहाँ पर प्रधार मंत्री ने चीज़े बदाई है कि किस सरीके से धर्म की आधार पर आरक्षन दिने की वकालत कॉंगर्स करती रही है और आरक्षन को लेकर भी कॉंगर्स का क्या पॉइंट फ्यू रहा है हमाई साथ खास मेंमान लगातार जुड़ गए हैं कॉंगर्स की प्रवक्ता है रोहित नायक जी वरिष्ट बत्रकार है जैन्त वर्मा जी और बिजेपी का पक्ष रखने के लिए उनकी प्रवक्ता है डॉक्टर प्रेम व्याजी और साथी बतौर राजितिक विश्लेशक आलोक वस्टी नायडर स्टूडियो में राजित के साथ जुड़े हुए हैं लेकिन पहला सवाल रोहित नायक जी मैं आपसे लेने जा रही हुए हाँ पर सीधा ही प्रधार मंतिर अरेंदर मोदी के इंटर्व्यू की जलक आपने में देखी सुना आपने उनके इस अक्तवे को आप किस तरह चौधा के कॉंगर्स की मैनिफेस्टों में दर्ब के आधा रोहित जी आपसे भीना सवाल था चली अब कुछ तकनीकी दिक्कत है रोहित जी के पास हम चलेंगे उनने तक आवाज नहीं पहुंच पा रही है लगातार जैन्त वर्मा वरिश्पत्रकार हमारे साथ बने हुएं डक्टर प्रिम व्यास भूबी हमारे साथ बने हुएं अलोक वत्सर लगातार हमारे साथ बने हुएं जैन्त वर्मा पहले में आपके पास आना चाहूंगा एक बात प्रधान मंत्री जिक्र करते हैं कि हमने ये कहा उस पर गुना बुना सुना जाना चाहिए था उसकी गहराई में जाना चाहिए था और भी जो कुछ प्रधान मंत्री ने कहा सबसे पहले आपका एक क्विक रिएक्शन जैन्त वर्मा साब मेरे ख्याल है कि जैन्त वर्मा साब अभी जोड़ नहीं पाए है आलोग वासर लगातार बने हुए आलोग वासर सबसे पहले एक क्विक रिएक्शन जो कुछ भी प्रधान मंत्री ने आप कहा है हाला कि पूरा इंटर्व्यू तो नहीं है एक एक हिस्सा है जलक है जी कुर्में कहा कि इस तरह की बातें उनकी मेनिफेस्टों में हैं तो मुझे नहीं लगता है कि वो सारी बातें उनके कॉंग्रेस के मेनिफेस्टों में उल्धंक से प्रदर्शित थी जैसा कि कहा गिया था लेकिन ये जरूर है कि अपीजमेंट की पॉलिशी खास कर मुसल्मानों के प्रती उनकी शुरू से रही है जिसको बार-बार लोगों ने देखा है और उनके नेताओं ने भी समय समय पर उस तरीके के ब्यान दिये हैं तो अभी के इस्तिती में एक चीज तो तै हो गई है कि जिस तरीके जिस दोर में ये चुनाओ 2024 का आ गया है और जिस तरीके की भाशा का प्रयोग सब दल मिलके कर रहे हैं वो अपने सबसे लोएस्ट अस्तर पर चला गया है हम लोगों को इंटरव्यू में पॉलिटिकल एनलिस्स में या इंटरव्यू में बड़ा मुश्किल होता है अच्छा नहीं लगता है उन चीजों को बात करना जिसकी बातें नहीं होनी चाहिए थी लेकिन ये दोर लोएस्ट एब आफ राजनीत का दोर चला आया है लुप अपने फना ऐस्थव कोई अबनी आशुता नहीं जिसका कोई लेना देना नहीं सिर नहीं पैर नहीं जिसका राजनीत से कोई मतलब नहीं पर्सनल बाते क्या आपको सर ऐसा लगता है कि यह एक घेरा या जिसे कहना चाहिए केंद्री करंड या भ्रम की राजनीती कुछ ऐसा आपको लगता है इस केंपेंग और खास तौर पर अभी जो केंपेंग शुरू हो गई है सेकेंड दोर में खास कर जी बहुत लोए स्टेप पर आके राजनीत तिक गई है और मैं आपको बता रहा हूं हम लोग पब्लिक फिल्ड के लोग हैं दिन रात लोगों से समाज के हर स्ट्राटा से खेतियर किसान से मजदूर से और बड़े-बड़े राजनीतिक बिसेशक से बड़े बिद्वाने से भी पाला पड़ता है बिलिब मी लजी नोबड़ी लाइकिंग इट जी किस कोई भी आपनी जिस तरीके की राजनी हो रही है यहां पर रहेगा एक बसाईए आस्टा जी मेरा सवाल आपसे यह रहेगा कि जो अपीजमेंट पॉलिक्स का जिक्र आप जब कॉंग्रस हारी थी देश का कि किस तरह से जो कॉंग्रस की तुष्टिकरण की राधितिक कह लिजी या जो उनका पॉलिटिकल स्टाइल रहा उसे जनता के बीच कही ना कि ये छवी मंगे कि कॉंग्रस एंटी हिंदू है और उसने एक बड़ा नुकसान कॉंग्रस को उसक desperation, exhaustion, exhausted, सब कुछ कही है कि तरकस में सारे तीर खतम हो गए तो इन सब तीरों से निकालके आहत करने की कोशिस की जा रही है और ये बिल्कुल ही होना नहीं चाहिए किसी भी वर्क से, किसी भी दल से, किसी भी तरीके से ये नहीं आना चाहिए किस स्थर की राजनीत की बात कर है हम लोग क्या सीख दे रहा है नो जवानों को क्या सीख दे रहा है युवाओं को क्या सीख दे रहा है महिलाओं को अरे राजनीत करनी है तो खुल के कीजिए लेकिन अब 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 बेल्ट कीजिए डॉंट इट बिलो दे बेल्ट किस तरीके की बाते हो रही है मैनिफेस्टों में कुछ है, बोल कुछ रहे हैं, कहीं कुछ है, बोल कुछ रहे हैं, ऐसे थोड़ी चलता है, और मैनिफेस्टों पढ़ता कितना आपनी है, हिंदुस्तान बड़ा संबरान देश है, साथ परसेंट लोग यहां के पढ़े लिखे हैं, लेकिन मेरे समस्ते चाह लगेगा लेकिन जो स्तर आ गिया है डिवेट का बहुत ही घटिया है मुझे कहने में आपके प्रेस्टीजियस चैनल पर कोई हिचक नहीं है इसको उपर आना चाहिए लोग को आवाजी नहीं जा रहा है कुछ आडियो का इश्यों डॉक्ट्र प्रेम सुन भारें का आप हमें जी मेरा कहाल है कि डॉक्टर व्यास की आवाज हम तक नहीं पहुंच पा रही थी लेकिन हम फिर कोशिश कर रहे हैं कुछ टेकनिकल ग्लिचेज हैं और व्यास साब मैं चाहूंगा एक बार फिर थोड़े टेकनिकल ग्लिचेज हैं वो ठीक हो जाएंगे मैं चाहूंगा आप व्यास साब एक बार फिर जरा अपना जवाब शुरू से शुरू करें प्लीज ललीच जी आवाज आ रही है मेरी मेनिफेस्टों में जीन बातों का जिक्र हो किस और इंगित करता पहले तो यह देखने की ज़रत है दूसरा एक गुंदेल खंड का बहुत अच्छा फेमस गाना है कि तेरी मेरी कट्टी है जाएगी तो अब कट्टी हो गई है मेनिफेस्टों को जागर कर दिया गा है मेनिफेस्टों के अंदर जीक्र होने के पूर्व में क्या क्या हुआ है निश्ची दूर्प से इसको भी जानना जरू है दिल्ली लूटियन जोन की 121 प्रोपर्टियां जो अंग्रेजों द्वारा ट्रांसपर की गई थी वो 5 अप पांच बार कोशिशे की गई अपिस्मेंट पॉलिटिस्ट की शुरुवात कहां से की गई और कितनी बार की गई मई 2004 में सरकार बनी उसके बाद में दो महिने बाद इस जुलाई 2004 में लगबग 5 प्रतिशत आरक्षण के लिए प्रयास किये गए जिसको माननी है हाई कोट न जिसमें सुप्रीम कोट द्वारा स्विकार गया कि इस इरलोजिकल और उसके बाद में जो रिटायट अधिकारी थे पीएस कृष्णा जी उनके निर्देशन में फिर से जुलाई 2017 में उसी चीजों की मांग को अलग तरीके से रखना उसके बाद साथ जिजों द्वारा खा आता है जो जिस तरह से प्रह से प्रहां मंधिर इने कहा है तो को औरेश उसका खंडन करकर देंगे हमने नहीं करा है निस्चीत रूफ से कि इनका एरक्षन का टे घ्रम शोशित वम इंचीत वर्ग दूसी तरह बाद करते कि शोष्ण वर्छ ट्रयां करतेοι ना कि जिस का ना निश्चे द्रोप से वदलता भारत है विक्षिद भारत है ये एक भारत है इसमें ये सब चीज़ें नहीं चलेगी इसी को प्रधान मंतरी जीने अपने उद्बोधन में इंगित किया है जी जी ठीक है डक्टर वैस आएंगे आपके पास रोहित नायक साब मेरा ख्याल है आप तक आवाज भी प्रॉपर पहुंच रही होगी आपने सुना भी होगा प्रधान मंतरी ने क्या कुछ कहा ये बात वही बात मैनिफेस्टो को लेकर और उस पर जो मुस्लिम लीग की आपको लेकर और उन्होंने ये भी कहा कि बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो आज नहीं हुई है उसका एक लंबा चोड़ा इतिहास है आपका एक क्विक रियक्शन फिर मेरा सवाल नायक साहब चाप की बात कह रहे हैं तो कलगत्ता अधिवेशन में किसने मुस्लिम लीग का साथ दिया और पाकिस्तान की फॉर्मेशन के लिए कभ हिंदू राष्ट कभ बनना चाहिए और कभ मुस्लिम राष्ट बनना चाहिए इसके बारे में जो प्रस्तार पारिष हुए वो भी इति महासबा का जो इतियात है उसको पहले फून रूप से भाजपा को पढ़ देना चाहिए और जैसा की पहुंचानी जाए लोकल बॉड़ी एलेक्शन में जब मुस्लिम लीग की मदद ली थी आरसस ने संग ने उसकी बात कर रहे हैं आप मेरा ख्याल है मैं हर पक्ष में संग से जुड़े मुस्लिम लीग के सारों की बात कर रहा हूं हम जी हाँ कंटिन्यू नैक साथ सुन रहा है मापको मैं यह कहना चाहता हूं कि मुस्लिम लीग की चाप अगर कॉंग्रेस के मैनिपेस्टों में दिख रही है तो वो किस आधार पे दिख रही है यह स्पष्ट करना आवश्यक है अगर उनने मैनिपेस्टों भाजपा का खुद का भी पढ़ा है तो वो यह बता दे कि उनने हिंदूओं के लिए क्या किया है अगर यह बात मुस्लिमों और धर्म के आधार पर रेजर्वेशन या किसी एक जाती वन विशेश के लिए कुछ विशेश करने की है और अगर पाश्मानदा की बात करते ही ओबी सी जुड़ जाते है उतमें और उनका उत्थान हो जाता है और भाजपा यह कर रही है तो सही है कॉंग्रेस लेकिन जब पिछडे मुसल्मानों की बात करती है या माइनॉरिटीस की स्पेसिफिकली बात करती है तो आरक्षण में जो कहा गया है उस बात को सुनिश्चित करने के लिए करती है और अगर इस बात को इस तरीके से जोड़ा जाए कि कहां चला जाएगा किसका मंगर सूत्र तो 2014 से पहले तो सोने का रेट था नहीं लेकिन क्या यह बात आपी की आगर कोई रिपोर्ट बनती है तो इस महत्पून यह है कि वो रिपोर्ट लागू होती है या नहीं होती है दूसरा जब करनाटिका में भाजपा की सरकार थी तो इनने 4% आरक्षन मुस्मिमों का कम करके लिंगायस को और वन्लिकास को दिया था उस पर जो बात निकल के आई थी, ये निकल के आई थी कि ये आप सुप्रीम कोर्ट के विरुत तब भी कर रहे हो आज की तारीख में अगर इस तीज को रिंस्टेट करने की बात कर रही है कॉंग्रेश और ये बात कह रही है कि एक जाती जंगनना होनी चाहिए जो भी disparity है population based उसको एकागर एक समतल करने के लिए इस बात का रखना बहुत आवश्यक है कि किस तरीके से आगे की resources और आगे की देश की दिशा निर्धारित की जाए और अगर वहाँ पर 75% reservation की बात Congress कह रही है जिसमें इस बात का भी reinstation है जो करनाटका में 4% इनने पहले reservation कम किया तो ये बात इनको बुरी क्यों लग रही है मुझी ये नहीं समझ में आता अगर इनको सबका साथ सबका विकास पसंद है तो ये इस तरीके की बात करते क्यों है और अगर ये हिंदू की बात करते हैं इसा इनने हिंदू के लिए पिछले 10 साल में क्या कर दिया अगर महंगाई है तो मुसल्मान पे बराबर है हिंदू पे बराबर है अगर बेरोजगारी है तो मुसल्मान पे बराबर है हिंदू पे बराबर है इनने क्या हिंदू को 50% सबसेटी देथी पेट्रोल टीजन में आटे दाल पेट्रोल प्यूल खाने के तेल पे कैसे लिए कुछ नहीं कर पाए ठीड नैक्स आप अगले हिस्से पर चलते हैं मैं आऊंगा आपके पास भी अगले हिस्से पर चलते हैं अब इस्ट पत्रकार भी में विरासत टेक्स की भी बात आई है पीएम मोदी ने क्या कुछ कहा अब आपको वो जान लेना चाहिए बिल्गुल विरासत टेक्स को लेकर बीजे पी कंघर्स पर हमला बरहर साथी सार्थी संत्त पत्रोदा के बयान का भी यहां पर लेकिन विस्तार से हम आपको बताएंगे उनका मतलब घरगर छापा मारना अनाच के डिब्बे से गहने निकालना इस तरह के माववादी विचार से दुनिया बर्बाद है अर्बन नकसली का प्रकडिकरन ये शब्द ने ने इस्तमाल किया है विरासत टैक्स संपत्ती बटवारा अर्बन नकसल से जोड़ा है और वो ये भी कहते हैं कि मेरी जिम्मेदारी थी देश के लोगों को जगाना